संभल में स्वच्छता ग्राही ने वेतन ना मिलने पर सौपा ग्यापन ग्यापन पर सुनवाई ना होने पर स्वच्छता ग्राही करेंगे भूखरताल स्वच्छता ग्राही को एक वर्ष से वेतन ना मिलने पर जहां ग्यापन सौपा है तो वही ग्यापन पर सुनवाई ना होने को ले करके फूख हरताल करने की चेतावनी भी है संभल के खंड विकास असमोली के स्वचता ग्राही के रूप में कारे कर रहे रोजगार सेवकों ने 150 रुपए प्रती शोचाले के हिसाब से मानदे मिलना था जिसके ना मिलने से आपत्पी जताई है आपको बता दें कि एक वर्ष पूर्व सोचाले पूर्ण निर्मान कराने हेतू स्वचता ग्राही के रूप में खंड विकास असमोली की ओर से ग्राम पंचायतों पर कारे कराने के लिए रखा गया था लेकिन कई बार संबंदित आला अधिकारियों से शिकायत करने के बावजूद भी वेतन ना मिलने पर आज एडी ओ पंचायतों ग्यापन सोपा है जिसमें बताया गया है कि समय से वेतन ना मिलने पर सभी स्वचता ग्राही भूखरताल पर बैठ प्रदर्शन करेंगे जिसका जिम्मेदार स्वयम विकास खंड के आला अधिकारी होंगे भूखरताल पर और धर्णा के लिए बात दे हैं मैं एडी पंचायत मुहमद हारूं प्रिकास करना समोली आज रोजगार से जो स्वच्छा ग्राही के रूप में कारा कर रहे थे मैं मेरी पोस्टिंग अभी एक महीना पहले होई है इसलिए इनके दुवारा बतायागा है कि जो स्वच्छा ग्राही का मान देता वो इनको अभी तक नहीं दिया रहा है इस संब्ध में इन्होंने अपना ग्यापन दिया है मैं इन्हें आजवाशन देता हूँ कि मैं टीप्यारों साब से इस्था से मिलका और इनको मान देन आने के लिए रिया साथ रहा हूँगा